सो गाइस आपका फिर से स्वागत है हमारे Linux for beginners वाले सीरीज़ में। इस वीडियो में हम बात करेंगे कुछ बेसिक्स कमांड के बारे में जो कि एक बेसिक Linux यूज़र को आने ही आने चाहिए, चाहे वो कितना ही नूब हो या फिर अभी अभी से उसने स्टार्ट किया हो। तो without wasting your time let's get started. So मैंने इधर क्या किया है, मैंने एक फ़ाइल बनाई है इधर एंड ये फ़ाइल मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे दूँगा, ठीक है। एंड uh, मैं क्या करता हूँ, मैं इसको ओपन करूँगा कुछ इस तरीके से एंड सी दिस, मैंने इसमें ट्वेंटी कमांड्स लिखे हैं, ठीक है, एंड उनके मीनिंग भी लिखे हैं। तो आप इसको डिस्क्रिप्शन में से डाउनलोड कर सकते हो आराम से एंड कोई भी चार्जेस वगैरह आपको देने की ज़रूरत नहीं है। सिंपली आपको इसको फॉलो करना है, ठीक है। तो what I am going to do, मैं क्या करूँगा, मैं इसको थोड़ा सा इस तरीके से मिनिमाइज़ करके साइड में खिसका दूँगा एंड मैं क्या करूँगा, एक इधर राइट क्लिक करके अपना टर्मिनल खोल लूँगा, ठीक है, ताकि हम साइड बाय साइड इस इन चीज़ों को देख सके कि किस तरीके से ये सारी चीज़ें काम करती है। तो मैं अभी अपना लेआउट सेटअप कर रहा हूँ एंड सो इधर हमने लेआउट को सेटअप कर लिया है। अब हम क्या करेंगे, हम इधर से कमांड्स को देखेंगे एंड इधर हम प्रैक्टिस करेंगे, ठीक है। एंड मैं थोड़ा जूम इन करता हूँ एंड जूम इन करने के लिए Linux के अंदर ये देखिए, ये एक पैनल है, इधर से आप जूम इन कर सकते हैं जितना मर्जी चाहे इतना। एंड इधर से आप क्लिक करेंगे तो ये हंड्रेड में भी आ जाएगा, बट मैं अभी आप इसको थोड़ा सा जूम इन करता हूँ कुछ इस तरीके से, ठीक है। सो, सबसे पहला कमांड जो मैंने इधर लिखा है वो है एम के डी I R, ठीक है। अब एम के डी I R का मतलब क्या है, तो मैंने इधर मतलब भी लिखा है कि to make a new folder, ठीक है। कि हम मान लो कि ये मेरा डेस्कटॉप है, मैं काम करता हूँ, मैं अपना फाइल जो एक्सप्लोरर जिसको बोलते हैं उसको भी साइड साइड में खोल के रखता हूँ एंड डेस्कटॉप को खोल के रखता हूँ। सीधे मेरा इधर Linux ट्वीट है और ये जो कमांड वाली फाइल है वो सब है। अब मैं क्या करूँगा, अब मैं इधर लिखूँगा M K D I R devil, ठीक है। मैंने इतनी चीज़ लिखी, मैं जैसे एंटर मारूंगा आपको लगेगा कि क्या हुआ, कुछ हुआ ही तो नहीं। बट अगर मैं इसके अंदर जाऊँ वापस मेरे फाइल एक्सप्लोरर में, तो ये देखो इधर एक फ़ोल्डर क्रिएट हो चुका है। इनफैक्ट मैं इसको मिनिमाइज़ करूँ तो ये देख सकते हो आपकी इधर एक फ़ोल्डर क्रिएट हो चुका है। तो इस तरीके से आप एक बेसिक फ़ोल्डर क्रिएट कर सकते हो एंड इस तरीके के अगर आप फोल्डर क्रिएट करोगे तो आपको एक कॉन्फिडेंस आएगा कि नहीं यार मैं सी एल आई से काम कर सकता हूँ, ठीक है। अब मूव करते हैं हमारे दूसरे कमांड के ऊपर जिसका नाम है टच। तो टच क्या काम में आता है, तो बेसिकली टच इस तरीके से हम न्यू फोल्डर बनाते हैं एम के डी I R से, उसी तरीके से टच से हम नई फाइल्स बना सकते हैं, ठीक है। बट इसमें एक एक्सेप्शन है कि आपको फाइल की जो एक्सटेंशन होती है वो भी डिक्लेयर करनी होती है। जस्ट लाइक अगर मैं लिखूँ टच।
एंड मान लो कि मैं एक पाइथन फाइल बना रहा हूँ या फिर सी फाइल बना रहा हूँ, एंड अगर सी फाइल भी नहीं बना रहा, मैं एक टेक्स्ट फाइल बना रहा हूँ, ठीक है, मैं एक टी एक्स टी फाइल बना रहा हूँ, तब मैं क्या करूँगा, मैं लिखूँगा demo dot T X T, ठीक है। जैसे ही हिट एंटर करूँगा एंड अपने इसको ओपन कर लेते तो ये देखो इधर आ चुका है। तो कुछ इस तरीके से आप टी एक्स टी बना सकते हो। एंड अगर मुझे पाइथन फाइल बनानी हो तो मैं इधर डॉट पाई लगा सकता हूँ इस तरीके से। एंड वापस से अगर मैं इधर फाइंडर को खोल लूँ तो ये देखो इधर डॉट पाई भी आ जाएगा, ठीक है। एंड इसके लिए आपको थोड़ी पैकेजेस इंस्टॉल करने होंगे ताकि आपको पाइथन का जो लोगो आता है वो दिखाई दे, जब जैसा कि हमें विंडोज़ में दिखाई देता है, तो वो हम बाद में देख लेंगे, ठीक है। अब बात करते हैं हमारे एल एस कमांड के बारे में। अब एल एस क्या करता है, हमें बताता है कि जो भी डायरेक्टरी में या फिर जो भी फोल्डर में हम हैं उसमें क्या-क्या चीज़ें हैं, ठीक है। अगर मान लो मैं लिखूँ एल एस एंड एंटर मारूँ तो ये देखो ये मुझे सारी की सारी चीज़ें बता रहा है, ठीक है। जो भी मेरे डेस्कटॉप के अंदर है वो सब कुछ मुझे दिखा रहा है। एंड इस तरीके से आप अपने जो बेसिक जो अपनी फाइल्स होती है वो आप देख सकते हो Linux के अंदर, ठीक है। देन आप क्या कर सकते हो, आप पी डब्ल्यू डी कर सकते हो, बट उससे पहले हम सी डी देखेंगे। सी डी क्या करता है, मैंने इधर लिखा है to change folder to और डायरेक्टरी, एंड ये हमारे विंडोज़ पावर शेल या फिर कमांड प्रॉम्प्ट में भी काम करता है। अगर आपको नहीं पता तो आप ट्राई करके देख लेना। जो कोड मैं इधर लिखूंगा वो आप अपने टर्मिनल या फिर जो विंडोज़ का टर्मिनल आता है उसमें ट्राई करके देख सकते हो। जस्ट लाइक मेरे इस डायरेक्टरी में यानी कि डेस्कटॉप में मेरे पास क्या है, एक डेमो डॉट पाई है, कमांड्स की फाइल है, ठीक है। बट इधर एक डेविल नाम का फोल्डर है, ठीक है। जो फोल्डर्स होते हैं वो ब्लू कलर से हाईलाइटेड होते हैं, तो उसके उस बात को आपको ध्यान में रखना है। देन मैं क्या कर सकता हूँ, मैं जैसे डी लिख के टैब दबाऊँगा सीधे से ये मुझे ऑटो कंप्लीट करके दे रहा है। तो आपको ज़्यादा टाइप करने की ज़रूरत नहीं अगर आपके फोल्डर का नाम बड़ा है तो, ठीक है। आप इससे टाइम बचा के इस तरह एंटर मारोगे जैसे ही, तो आप देखो अभी इस डेविल के अंदर आ चुके हो। अब इसको किस तरीके से हम देख सकते हैं, अगर मैं एल एस करूँ तो ये अभी मुझे खाली बता रहा है। बट अगर मैं लिखूँ पी डब्ल्यू डी, जो कि होता है हमारा प्रिंट वर्किंग डायरेक्टरी, ठीक है। प्रिंट वर्किंग डायरेक्टरी मैंने इधर लिखा भी है, ठीक है। तो ये क्या करता है, हमारा जो भी हमारी डायरेक्टरी में जिसमें हम वर्क कर रहे हैं, जस्ट लाइक मैं अभी home DevilCode double nine double one desktop and उसके अंदर भी डेविल फोल्डर के अंदर हूँ, ठीक है। तो मैं कुछ भी चीज़ें बना सकता हूँ। मैं अगर लिखूँ टच वन डॉट पाई लिखता हूँ मैं इधर एंड फिर से एल एस करूँ, ये देखो वन डॉट पाई आ चुका है, ठीक है। एंड अपना फाइंडर खोल के दिखाऊँ आपको तो ये देखो इसके अंदर भी एक one dot py file create हो चुकी है। तो कुछ इस तरीके से आप जी यू आई का भी फ़ायदा उठा सकते हो और सी एल आई का भी फ़ायदा उठा सकते हो। अब बात करते हैं हमारे लोकेट कमांड के बारे में, ठीक है। एंड ये थोड़ा इंपॉर्टेंट है। मैं क्या करूँगा, मैं सी डी डॉट डॉट इसे यूज़ करके आप जो भी डायरेक्टरी में है उससे एक स्टेप पीछे जा सकते हो। जैसे लाइक अभी मैं डेस्कटॉप डेविल में हूँ तो मैं जैसे एंटर दबाऊँगा तो मैं डेस्कटॉप में आ जाऊँगा, ठीक है। तो अगर मैं लिखूँ लोकेट एंड मैं लिखूँ, मैं इधर एक फ़ाइल नेम लिखता हूँ जस्ट लाइक मेरे, अगर मैं अपने फाइंडर में जाऊँ सीधे मेरे डेस्कटॉप में क्या क्या फाइल्स है, मेरे पास डेमो डॉट फाइल है, demo dot T X T है। तो अगर मैं लिखूँ demo dot T X T, enter मारूँ, तो ये देखो मुझे क्या एरर दे रहा है कि locate not found but you can installed with sudo apt install m locate, ठीक है। एंड आपको सिंपली कुछ नहीं करना, आपको सिंपली ये जो लाइन है इसको राइट क्लिक करके कॉपी करना है, इधर राइट क्लिक करके पेस्ट करना है, as simple as that. And आगे मैं बताऊंगा कि सूडो का मतलब क्या होता है, एप्ट का मतलब भी क्या होता है, बट आप इसको एंटर मारिए, अपने यूज़र का पासवर्ड दे दीजिए, एंड डन, ये लोकेट पैकेज को इंस्टॉल कर लेगा अपने आप। एंड मैं क्या करता हूँ, इसको थोड़ा सा बड़ा कर लेता हूँ ताकि ये मुझे दिखाई दे, इसको तरीके से करता हूँ ताकि ये मुझे दिखाई दे। तो जैसे ये इंस्टॉल होता है मैं वापस आता हूँ। तो ये मेरा हो चुका है कम्प्लीटली। एंड मैं एक चीज़ कहना चाहूँगा, अगर आप सूडो के साथ काम कर रहे हो तो आपको पहले अपडेट कर लेना है। अपडेट किस तरीके से करना है वो भी मैं आपको बताता हूँ अभी। मैं, मैं अपने पहले ये जो इसको सेटअप कर लेता हूँ ठीक। सो मेरा ये ठीक हो चुका है सेटअप। एंड अब मैं आपको सूडो के बारे में बताता हूँ। अब सूडो क्या है बेसिकली, सूडो आप कुछ इस तरीके से समझ सकते हो कि जो हमारा एडमिन होता है विंडोज़ 10 के अंदर उसे हम एडमिन बोलते हैं। एंड इसी तरीके से Linux के अंदर जो हमारा एडमिन होता है उसे हम सूडो बोलते हैं, ठीक है, यानी कि सुपर यूज़र। अब हमें कोई भी सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करना होता है विंडोज़ में, तब हम क्या करते हैं, हमें एडमिन परमिशन चाहिए होती है। इसी तरीके से हमारे Linux में होता है, ठीक है। एंड सूडो एकदम सिंपल चीज़ है यार, आप कुछ इस तरीके से लिख सकते हैं, सूडो एप्ट गेट अपडेट लिख के एंटर मारोगे। एंड गेट नहीं लिखना है आपको, आपको सिंपली सूडो एप्ट अपडेट लिखना है। एंड ये देखो, ये आपकी सारी की सारी जो रिपोजिटरी है वो अपडेट कर देगा, ठीक है। एंड अभी कोई कुछ एरर आ रहा है आई गेस, मेरी ऑलरेडी अपडेटेड है तो मैं इसको क्लियर कर लेता हूँ। एंड क्लियर भी एक हमारा कमांड होता है, एंड मैंने उसके बारे में लास्ट में कहीं लिखा होगा अगर, एंड अगर नहीं लिखा है तो मैं आपको बता रहा हूँ कि क्लियर एक हमारा कमांड होता है, इससे हम टर्मिनल को क्लियर करते हैं, ठीक है। तो सूडो के बारे में मैंने बता दिया आपको, लोकेट के बारे में मैंने नहीं बताया, तो लोकेट के बारे में फिर से बता देता हूँ। अगर मैं लिखूँ लोकेट, लोकेट लिख के मैं लिखूँ वन डॉट पाई, ठीक है, जो मेरे डेविल फोल्डर के अंदर है, मैं जैसे एंटर मारूंगा सीधे से मुझे बहुत सारी चीज़ें दिखा रहा है, बट कहीं ना कहीं इसके अंदर मेरी वो डायरेक्टरी भी है जो कि ये मेरे जो मेरे इधर है से डेस्कटॉप डेविल के अंदर, एंड वो दिखा रहा है। बट अभी करंटली मुझे ये पता नहीं चल रहा है इन सारे यू आर एल्स के अंदर कि वो कहाँ पर है, बट इन सब के अंदर है, ठीक है। एंड आपको कहीं पर भी अपनी स्क्रिप्ट को खोजना हो तो आप इससे खोज सकते हो, ठीक है। एंड इसके एक और भी अल्टरनेटिव है जो कि मैं आपको अगले वीडियो में बताऊंगा। तो अगर आपको इस कमांड के बारे में ज़्यादा समझ में नहीं आया तो आप इसको स्किप भी कर सकते हो आराम से। देन हमने सुपर यूज़र डू के बारे में बात की, सूडो के बारे में। एंड अगर आप सूडो सू लिखोगे, सूडो सू लिखोगे तो आप एडमिन बन जाओगे, ठीक है।
एंड ये देखो ये मुझे बता रहा है root Ubuntu home devel desktop, ठीक है। एंड पहले मेरे पास ये डॉलर का साइन आ रहा था, अब मेरे पास ये हैश का साइन आ रहा है। ये मुझे बता रहा है कि मैं अभी हम मेरे एडमिन यूज़र में हूँ, ठीक है। सो अब हम बात करते हैं यू नेम माइनस ए के बारे में। एंड ये थोड़ा सा आपको आपके सिस्टम के बारे में बताएगा कि आपके सिस्टम में क्या-क्या चीज़ें इंस्टॉल है और क्या-क्या चीज़ें आप कर सकते हो। तो अगर मैं लिखूँ U name and minus A and enter मारूँ तो ये देखो ये मुझे बता रहा है Linux Ubuntu five point five point fifteen point zero point five six generic X six two two zero zero four one Ubuntu S M P true not. But अगर आपको इसमें समझ में नहीं आया तो आप जो लास्ट कमांड है इसका यूज़ कर सकते हो। ये एक स्पेशल कमांड है, तो वीडियो को एंड तक देखना पड़ेगा तब उसके लिए आपको। एंड वीडियो लंबा ना करते हुए अब हम बात करते हैं हमारे सूडो ऐप के बारे में, जिससे हम हमारे पैकेजेस को डाउनलोड करते हैं। तो अगर मैं लिखूँ सूडो, ये क्या करेगा, ये मेरी सारी रिपोजिटरी अपग्रेड कर देगा। एंड मैं अगर लिखूँ डबल नाइन डबल वन, मेरा पासवर्ड जो है ये एरर दे रहा है बिकॉज ये यहाँ पे गेट नहीं आएगा। आपको सिंपली सूडो एप्ट लिखना है, अपग्रेड करना है। तो दिस मैं येस पे क्लिक कर देता हूँ एंड ये सारी की सारी जितनी भी जो रिपोजिटरीज़ हैं वो अपडेट कर देगा ubuntu की। एंड मेरा जो फाइल सिस्टम है वो अपडेट हो जाएगा। एंड ये बहुत टाइम लेता है, सो मैं क्या करूँगा, मैं इधर एक नई जो शेल आती है वो ले लूँगा। एंड ubuntu का बहुत अच्छा टर्मिनल है, ठीक है, विंडोज़ के मुकाबले की आपको इधर अलग-अलग शेल मिल रहा है, ठीक है। इधर आपके पैकेजेस डाउनलोड हो रहे हैं और इधर आप दूसरा कोड कर सकते हो। तो हमने सूडो ऐप्ट गेट देखा। एंड अब हम बात करते हैं पिंग के बारे में। पिंग क्या करता है बेसिकली, पिंग आपके जो आपका डिवाइस है, जस्ट लाइक आपकी जो वेबसाइट है या फिर आपका जो पीसी है मेनली, जो आप Linux यूज़ कर रहे हो वो इंटरनेट से कनेक्टेड है या नहीं, वो चेक करने के लिए होता है। बट जब आप सर्वर एडमिन में जाओगे तो वो आपको आपकी इस जो वेबसाइट होगी या फिर जो भी वेबसाइट आप मेंटेन कर रहे होगे उसके लिए होगा रिक्वेस्ट लेने के लिए। तो अगर मैं लिखूँ ping W W W dot YouTube dot com and enter मारो, तो ये देखो ये मुझे पिंग्स दे रहा है बहुत सारी सारी। एंड ये मुझे क्विक रेफरेंस दे रहा है। एंड अभी आपको ये सारी चीज़ें देखने की ज़रूरत नहीं है कि ये क्या दे रहा है, क्यों दे रहा है, किस लिए दे रहा है। बस आपको ये सारी चीज़ें दिखनी चाहिए। एंड अगर आपको इस ये सारी चीज़ें दिख रही है तो आपका जो इंटरनेट है वो कनेक्टेड है एंड आपका जो सर्वर है वो वर्किंग है। आप इसे कंट्रोल सी से कैंसिल कर सकते हैं, ठीक है, एंड क्लियर मेथड से क्लियर कर सकते हैं। अब बात आती है सूडो रिबूट की, तो ये आपके जो आपका होगा उसको रिबूट कर देगा एंड आप अपने जो सिस्टम है उसमें ट्राई करके देख सकते हैं। मैं अभी रिबूट नहीं करूँगा बिकॉज मेरा वी एम वेयर स्टार्ट होने में बहुत देरी करता है। अब बात आती है कैट की, ठीक है। तो कैट से हम जो भी हमारी फाइल होती है उसका कंटेंट टर्मिनल में देख सकते हैं, ठीक है। टर्मिनल में देख सकते हैं कैट से, ठीक है, वो आपको ध्यान में रखना है। तो अगर मैं लिखूँ कैट एंड ये यही फाइल को मैं खोलूँ commands dot O D T, enter मारूँ एंड ये देखो ये अभी इंक्रिप्टेड है, ठीक है, ये फाइल अभी मेरी इंक्रिप्टेड है। बट मैं क्या करूँ, मैं फटाक से अपना जो टेक्स्ट एडिटर कहाँ गया मेरा, मैं इधर से एक टेक्स्ट एडिटर ले लेता हूँ। एंड Linux में टेक्स्ट एडिटर बहुत ही घटे आता है, ठीक है। आपको पता भी नहीं चलेगा कि मैं क्या लिख रहा हूँ, बट मैं कुछ भी लिख देता हूँ, uh, कुछ भी कबाड़ लिख रहा हूँ। सेव करूँगा इसको, राइट ले इसको इधर वापस इधर आता हूँ, क्लियर करता हूँ इसको सबसे पहले। एंड इधर मैं लिखूँगा अगर कैट, तो मुझे इसको रीनेम भी करना पड़ेगा बिकॉज मैंने एक स्पेस दे दिया था। तो मैं इसको राइट क्लिक करता हूँ एंड रीनेम करता हूँ। एंड इसको हम टर्मिनल से कर सकते हैं, बट वो मैं आपको आगे आने वाले वीडियो में ज़रूर बताऊँगा। तब तक के लिए आप थोड़ा पेशेंस रख के एंटर करें। एंड ये मुझे नहीं बता रहा है। अब मैं इसको फिर से रन करूँ। अप एरो की से आप जो भी आपका प्रीवियस कमांड है उसे यूज़ कर सकते हैं। जैसे मैं एंटर मारूंगा, ये देखो ये स्टफ़ मैंने लिखा था उसके अंदर एंड मैं इसको देख पा रहा हूँ। तो कैट से आप अपने फाइल का कंटेंट देख सकते हैं आसानी से। अब उसी तरीके से ये जो शर्ड है, ठीक है, इससे आप क्या कर सकते हैं, इससे आप अपनी फ़ाइल को लॉक कर सकते हैं। मान लो कि मैं लिखूँ शर्ड, शर्ड या फिर शेड, क्या क्या बोलते हैं उसको मुझे आइडिया नहीं, बट मैं आपको बता रहा हूँ। अगर मेरी प्रोनाउंसिएशन गलत आ रही है तो मुझे बताना ज़रूर। मैं लिखूँ C me dot T X T, enter मारूँ एंड अब मैं इसको कैट से ओपन करने की कोशिश करूँ तो ये देखो जैसी चीज़ें हमें इधर देखने के लिए मिल रही थी वैसे ही इधर देखने के लिए मिल रही है। तो बेसिकली जो हमारे सॉफ्टवेयर्स होते हैं जैसे लाइक ये लिब्रा ऑफिस है, ये फाइल को तरीके से मेंटेन करता है कि कोई भी बंदा वो इवन के सुपर यूज़र भी उसे देख नहीं पाता, ठीक है। एंड अगर आप सूडो से मे बी ट्राई करोगे एंड चेंजेस करोगे से सेटिंग्स को अपने लिब्रा ऑफिस की, तो आप मे बी सुपर यूज़र से देख भी पाओगे, ठीक है। अब बात आती है हमारे सीपी की, तो इन दोनों के बारे में हम बाद में बात करेंगे लेटर, ठीक है, बिकॉज़ जो अगला वीडियो आएगा वो होगा फाइल सिस्टम के ऊपर एंड उसमें मैं इन दोनों को एक बताऊंगा, बिकॉज़ अभी मैं बताने बैठ गया तो आपको डायरेक्टरी एंड फाइल सिस्टम को मुझे बताना पड़ेगा एंड मैं वीडियो को लंबा नहीं करना चाहता, उनको बता के मैं इसको शॉर्ट रखना चाहता हूँ एंड इन दोनों को मैं डेफिनेटली आने वाले वीडियो में ज़रूर समझाऊंगा, ठीक है। अब बात करते हैं हु एम आई की। अब मान लो कि आपने एक यूज़र बनाया एंड उसका नाम आपको पता नहीं है, ठीक है, एंड आपको ऑथेंटिकेशन के लिए अपना यूज़र नेम डालना है। आप लिख सकते हो who am I, as simple as that, ठीक है, इससे आपका यूज़र नेम आपको मिल जाएगा। देन हमारा आता है मेन। मेन क्या करता है, जो भी हम पैकेजेस इंस्टॉल करते हैं या फिर जो भी हमारे कमांड्स होते हैं, अगर मैं लिखूँ मेन एंड एल एस लिख दूँ, एंटर मारूँ, ये देखो ये मुझे सारी की सारी जो डिटेल्स आती है उसकी, जो हमारी इन्फो होती है वो दिख दिखा देता है। एंड अगर मैं क्यू करूँ तो ये मुझे एग्जिट दे देगा, ठीक है। तो ये भी हमारा बहुत ही काम का एंड बहुत बेसिक कमांड है, ठीक है। तो जो हमारा अगला आता है कमांड I F config, इससे आप अपने I P address check कर सकते हो, बट अभी मैं आपको वो नहीं बताऊंगा, मैं आपको नेटवर्किंग के वीडियो में उसको बताऊंगा करके कि आप किस तरीके से I F config का यूज़ कर सकते हो। बेसिकली आप इसको रखें अपने पास, ठीक है, एंड ट्राई भी कर सकते हैं, बट उसके लिए आपको पैकेज डाउनलोड करना पड़ेगा एंड उसमें आपको एरर्स भी आ सकते हैं। तो उससे अच्छा है कि आप वीडियो देख ले पूरा। तो जो अगला वीडियो आएगा उसमें मैं आपको I F config ज़रूर बताऊंगा एंड जो हमारे सी पी और एम वी मोज जो है वो भी मैं आपको ज़रूर बताऊंगा। एंड अब लास्टली जो हमारा स्पेशल कमांड है एन ओ फैच, उसके बारे में बात करते हैं। इसको हमको डाउनलोड करना पड़ता है, तो हमें लिखेंगे sudo apt install neofetch and ये बहुत ही अच्छा कमांड है। एंड इस कमांड से आप अपनी सिस्टम रिक्वायरमेंट देख सकते हो एंड ये आपको बहुत ही अच्छी लुक देता है। मैं जैसे इसको एंटर मार के यस करूं, फिर इस ये इंस्टॉल कर रहा है एंड ये इंस्टॉल होता है तब मैं वापस आता हूँ। तो ये इतना हैवी पैकेज तो नहीं है बट फिर भी थोड़ा टाइम लेता है एंड अगर आपका इंटरनेट कनेक्शन थोड़ा लो है तो आपको थोड़ी सी पेशेंस रखनी पड़ेगी। बट हमें अभी कुछ नहीं करना है, हमें अभी सिंपली लिखना है एन ई ओ फैच, ठीक है। जैसे लिख के एंटर मारेंगे, सी दिस, मैं इसको दिखाने के लिए थोड़ा बड़ा कर लेता हूँ इसको। सी दिस, ये आपको आपके ubuntu का लोगो बना के दिखा रहा है इस तरीके से। देन मेमोरी दिखा रहा है, मेरा प्रोसेसर दिखा रहा है, ठीक है, एंड थीम्स भी दिखा रहा है मेरे। देन जो भी वर्जन्स हैं, रेजोल्यूशंस है, बैश जो शेल हम यूज़ कर रहे हैं वो दिखा रहा है, टाइम दिखा रहा है कि कितनी टाइम चला ये, कर्नल का वर्जन एंड जो होस्ट जो मेरा वी एम वेयर है वो दिखा रहा है। तो बहुत ही अच्छी चीज़ है यार एंड बहुत ही हैंडी टूल है। अगर आपको कुछ इस तरीके से ग्राफिकल चाहिए देखने के लिए तो आप इसका बहुत यूज़ कर सकते हो एंड कूल बन सकते हो, ठीक है। अपने अगर हैकर दोस्त है आपके एंड उनमें आपको कूल बनना है तो ये बहुत ही अच्छी चीज़ है, ठीक है। तो आई होप कि आपको ये कमांड्स अच्छे लगे होंगे एंड तीन चार कमांड्स के बारे में मैंने नहीं बताया बिकॉज़ उसके लिए आपको थोड़ी सी फाइल सिस्टम एंड थोड़ा सा नेटवर्क के बारे में सीखना होगा। उसके बाद अगर आप उन कमांड्स को देखोगे तो आपको ज़्यादा क्लियरिटी आएगी, ठीक है। तो आई होप कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा एंड अगर आपको ये वीडियो पसंद आया एंड आपको इस सीरीज़ के सारे वीडियोस पसंद आ रहे हो, what I mean to say कि अगर मैं अपने Linux for beginners वाले प्लेलिस्ट में लेके जाऊँ, तो मैंने इंस्टॉलेशन, ओवरव्यू एंड बहुत सारी चीज़ें की है। तो अगर आपको ये सीरीज़ अच्छी लग रही हो दिल से तो प्लीज़ मुझे इस वीडियो पे जाके कमेंट्स करके बताना कि हाँ मुझे ये सीरीज़ अच्छी लगी या फिर ये सीरीज़ मेरे लिए हेल्पफुल है, ठीक है। एंड क्या वो चीज़ें हो जो मैं फ़िक्स कर सकता हूँ वो भी मुझे बताना ज़रूर, ताकि मैं आने वाले वीडियोस में उसे फ़िक्स करूँ। And thanks for watching this video guys and I will see you in the next one.